हाय फ्रेंड्स, मैं हूं हैरी इंडियन और आप हैं Critics Corner में। patna shuklla जो कि 29th March को रिलीज़ हो चुकी है, ये एक ड्रामा मूवी है। मूवी ArbaazKhan के प्रोडक्शन में बनी हुई है। डायरेक्टर हैं Vivek Budakoti. Star cast Raveena Tandon as a Tanvi lawyer, या यूँ कहूँ कि as a patna Shukla, Satish Kaushik ji as a जज। मूवी जब हम देखते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं ये कॉपी कर रही है जॉली एलएलबी या जॉली एलएलबी 2 को। जॉली एलएलबी या जॉली एलएलबी 2 में हमारा जो हीरो है वो इनोसेंट सा लॉयर है, वो जो केस लड़ रहा है उसमें उसके अगेंस्ट जो लॉयर है वो बहुत तेज़ तर्रार है। उस तेज़ तर्रार लॉयर पर शिकंजा कसा हुआ है उसके क्लाइंट का, जो कि काफ़ी पावरफुल क्लाइंट है। जज को कहीं ना कहीं पता लगता है लास्ट तक कि हाँ हमारा इनोसेंट हीरो ही सही है, और लास्ट में वो फटकार भी लगाता है इनडायरेक्टली उस तेज़ तर्रार अगेंस्ट जो लॉयर था उसकी। तो ये सभी कुछ इस मूवी में भी ऐसा ही दिया हुआ है। काफ़ी हद तक तो ऐसा लग रहा था कि ये जॉली एलएलबी 3 देख रहे हैं जो कि ठीक तरह से बन नहीं पाई है। एक्टिंग की अगर बात करें तो raveena tandon ने बहुत अच्छी एक्टिंग की है, लेकिन उनकी जो क्लाइंट है रिंकी कुमारी, उसका जो कैरेक्टर जिसने प्ले किया है, क्योंकि रिंकी कुमारी के ऊपर ही पूरी मूवी है, उसकी मार्कशीट जो है वो चेंज कर दी जाती है वहाँ के बहुत बड़े नेता से। रिंकी कुमारी जिसको पक्का भरोसा था कि उसके 60% आएंगे, लेकिन उसके सिर्फ 30% आए और वो फेल हो गई, तो वो raveena tandon के पास केस लेके जाती है Tanvi शुक्ला के पास। जब वो केस लाइमलाइट में आता है तो Tanvi शुक्ला से patna shukla बन जाती है। तो एक्टिंग अच्छी की है उस लड़की ने, बहुत अच्छी एक्टिंग की है। अब अगर बात करूँ Satish Kaushik जी की, तो मेरी अभी इतनी औकात नहीं कि मैं Satish Kaushik जी की एक्टिंग को जज कर सकूं। जब उन्होंने तेरे नाम मूवी का डायरेक्शन किया था तो पूरे यंगस्टर्स को एक नई आग दे दी थी, एक नया लुक दे दिया था वो तेरे नाम वाला। तो वो तो भाई एक अलग ही लेवल पर हैं। अब हमारे बीच नहीं है, इस बात का अफसोस है। जब उन्हें देखा मूवी में तो बड़ा याद आई उन, क्योंकि मैं और मेरा फ्रेंड प्रदीप सिंह शेखावत हम वर्सोवा में जाया करते थे राज क्लासिक गार्डन में घूमने के लिए। वहाँ पर अक्सर Satish Kaushik जी भी आया करते थे। तो जब फर्स्ट टाइम प्रदीप ने उनसे बात की तो उन्होंने जिस तरह से उसको रिप्लाई दिया, इतनी अच्छे से उनसे बात की और पूरे राज क्लासिक गार्डन के उन्होंने एक दो चक्कर साथ में भी लगाए और करियर के बारे में भी काफ़ी बात की, कहाँ से आए हो क्या, तो वो लग ही नहीं रहा था इतना बड़ा बंदा, इतना ऊंचा बंदा और इस तरह से बात कर रहा है। बड़े डाउन टू अर्थ, बड़े ही हम्बल बंदे थे वो। जब मूवी में raveena tandon उनसे बोलती हैं कि मैं अपनी डिग्री दोबारा कंप्लीट करने के बाद आपके लिए, लॉयर बनने के बाद आपके लिए पढ़ाई लड्डू लेकर आऊँगी, तब आप उनको खाना, तो वो बड़ा ही बुरा सा फील हुआ, क्योंकि ऑब्वियसली अब ये सीन कभी होने वाला नहीं है। Editing, VFX, cinematography, DOP work, सारा कुछ नॉर्मल मूवी थी, एक ड्रामा नॉर्मल सी, तो सारा कुछ नॉर्मल वाला है। बैकग्राउंड म्यूजिक भी नॉर्मल नॉर्मल है, ऐसा नहीं है इसको नोट किया जा सके। Good point, bad point. Good point Satish Kaushik ji से जब उनकी वाइफ कहती हैं कि शुगर ले आओ, raveena tandon आई हुई होती है उनकी चाय में डालने के लिए, उनको शुगर था और वो जल्दी से फुल ऐसे मुड़ मुड़ नहीं पाते थे, तो उनको जाना था शुगर लेने के लिए, तो सोफे सेट वगैरह पड़े हुए थे, तो वो उनको क्रॉस करना था जब सोफों को, तो ऑब्वियसली वो हमारी तरह मूवमेंट नहीं करते थे क्योंकि उनको बीमारी थी, तो वो सीधे चले, उसके बाद फिर यूँ मुड़े रोबोट की तरह, फिर सीधे चले, फिर सामने सोफ़ा आ गया, तभी फिर मुड़ते हैं। तो वो ये जो मूवमेंट हो रहा था, ये एक्टिविटी हो रही थी, बड़ा ही फनी एक्टिविटी थी, बड़ा फनी मूवमेंट था। अगर बात करूँ बैड पॉइंट की, तो मूवी का जो मुद्दा, जो कॉन्सेप्ट था, बहुत अमेजिंग, बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। अगर अच्छे से वर्क किया हुआ होता उस पर, उसकी स्क्रिप्ट पर, उसकी स्टोरी पर, डायलॉग्स पर, उस पर अगर पहले वर्क किया हुआ था मूवी बनाने से पहले, तो शायद मूवी जॉली एलएलबी 3 जितना काम कर सकती थी। 4 stars out of 10 as a critic. बाकी ऑडियंस की नज़र से आप देखकर बताएं, मूवी को एंजॉय करना है तो लिंक्स मेरे टेलीग्राम और व्हाट्सअप चैनल पर मिल जाएंगे। टेलीग्राम और व्हाट्सअप चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अपने भाई के इस चैनल को, Critics Corner को ज़रूर सब्सक्राइब करें प्लीज़। मैं हैरी इंडियन Critics Corner से, बाय बाय।